सभी प्रेक्षकों को नमस्कार। आज हमें जड़ी बूटी बारे में कर रहे हैं अभी। आज ये एपिसोड में ये भूई आंवला कहता है इसको, सब लोगों को मालूम है, हर घर में ये रहता है, मगर ये दो कलर में रहता है, लाल वाला एक, ये सफ़ेद वाला। इसको कैसा पहचान करना है तो इसका नीचे देखो, इसको कम है अभी धूप का वजह से, ऐसा छोटा छोटा फल रहता है ये पत्ते के नीचे, यहाँ से आखिरी तक रहता है, बहुत फल रहते हैं, मगर इसको एक ही है यहाँ। ये नरम वालों को बहुत आ रहे हैं अभी, यहाँ हर पत्ते को एक फल है। देखो इसको आयुर्वेद में अनेक प्रयोजन है, अनेक, एक नहीं अनेक। ये समूल निकाल के उसको रस निकाल के थोड़ा सा साल्ट मिलाना इसमें, साल्ट मिला के मुंह में जो अल्सर्स रहता है ना, वो अल्सर्स के लिए इसको थोड़ा दो, एक औंस मतलब दो तोला थोड़ा नमक डाल के मुंह में डाल के ऐसे ऐसा करना, पाँच मिनट करे तो माउथ का अंदर जो अल्सर्स हैं वो सब निकलेंगे। शरीर में खुजली रहता है ना, कुछ लोगों को बहुत खुजली रहता है, छोटा छोटा ये आएंगे और ऊपर ऊपर चर्म ऐसा ऐसा आप नाकों से ऐसा ऐसा करे तो बहुत होता है। वो सब के लिए बहुत बढ़िया दवा है ये। क्या करना है इसको, आप पूरा समूल निकालना, उसको पीस के रस निकालना, दो तोला रस नहीं तो तीन तोला रस वो मुंह में रखे तो मुंह में जो रहता है ना आपको अल्सर्स रहते हैं वो निकलेंगे। फिर वही रस आपको बदन में लगाए तो पूरा खुजली, ये स्किन का कितना प्रॉब्लम्स है तो सब कुछ निकालेंगे। और वुंड्स रहता है ना, वुंड्स उसमें बैक्टीरिया जाता है, फंगस जाता है, बहुत तकलीफ देता है, उसमें से ये खून वैसा निकालता है। वैसा वुंड्स को भी ये समूल पेस्ट बना के उसमें थोड़ा सा नमक मिला के इसका ऊपर डाल के आप पट्टी बांध दो बदन का ऊपर, किधर भी आपको जख्म हुई तो वो जख्म पुराना जख्म हुई तो वो जख्म कम नहीं हो रहे, दो महीना हुआ तीन महीना हुआ कम नहीं हो रहे हैं, बहुत दर्द हो रहे हैं, वैसा जख्म का ऊपर ये समूल को पेस्ट बना के वो पेस्ट में थोड़ा सा नमक मिला के आप ऐसा पतला पतला बना के उसको ऊपर रखना, ऊपर रख के पट्टी बांधना। ऐसा हर दिन सुबह शाम नया पट्टी डालो, उसको थोड़ा क्लीन करो। कितना महीने से भी आप हैं जख्म वो निकलेंगे, बहुत अच्छा काम करेंगे ये। ऐसा सेम इसका ये पत्ता ऐसा निकाल के, ऐसा ऐसा निकालना, पत्ता ऐसा निकाल के ये दस ग्राम ले लो। ये दस ग्राम को पीसना अच्छा तरीके से पीस के इसको क्या करना, इसमें पाँच या दस पेपर मिलाना, काली मिर्ची नंबर लिख के नंबर लेना, पाँच पेपर नहीं तो दस पेपर लेना, लेकर उसको भी पीसना, दोनों मिला के पीस के दो तीन गोली बना के बटर मिल्क के साथ ले रहे हैं, नहीं तो बटर मिल्क में छाछ में मिला के, गाय का, देसी गाय का छाछ है तो बहुत काम करेंगे। उसमें वो पेस्ट डालना, मिलाना और उसको सुबह सुबह नहर पेट पीने का। ये दवा खाने के बाद नमक बिल्कुल नहीं खाने का है। वैसा आप पिए तो ये आपका किडनी प्रॉब्लम भी, यूरिनरी ट्रैक का प्रॉब्लम भी सॉल्व होता है। और जो लड़की और औरत किसी को भी ये मेंस्ट्रुअल साइकिल महीनावार होता है ना, वो महीनावार में बहुत पेन आता है, बहुत तकलीफ़ होता है, तीन दिन चार दिन लड़कियों को और औरत को, ऐसा लोगों को वो कम होना है तो ऐसा तीन दिन सुबह सुबह नहर पेट से ये दवा इस्तेमाल करना। कौन सा तीन दिन? आप मेंस्ट्रुअल साइकिल आने के बाद, मतलब आपका महीनावार आता है ना, महीनावार आने के बाद पहला दिन से तीन दिन तक ये खाने का, चार पाँच दिन खाए तो भी परवाह नहीं। और ये कुछ लोगों को खून, ये मेंस्ट्रुअल साइकिल में खून बहुत बहता है, बाहर जाता है, इसका वास्ते वीकनेस आते हैं, हीमोग्लोबिन डाउन होता है, अनेक तकलीफ़ इसका वास्ते आ रहे हैं। ये सब निकालना है तो ये ऐसा तीन से चार पाँच दिन, तीन महीना तक आपको यूज़ करना पड़ेंगे, आपको इस्तेमाल करना पड़ेंगे, तो ये बहुत अच्छा हम काम करेंगे। और जो औरत को शादी होने वाले होने के बाद बच्चा नहीं पैदा हुए तो भी ये इस्तेमाल करे तो उसको कंपलसरी बच्चा पैदा होता है। अगर मर्द का अंदर कुछ तकलीफ़ नहीं तो औरत का तकलीफ़ से बच्चा नहीं हुए तो ये बच्चा होने का भी बहुत बढ़िया दवा है, इसको इस्तेमाल करना। मगर ये खाने का टाइम में कंपलसरी फ़र्ज़ कैसा करना है आप लोग सुन लो, मैं बताऊंगा। नमक बिल्कुल छोड़ना पड़ेंगे, दूध और खाना, राइस चावल या गेहूं कुछ तो भी खा सकते हैं आप, मगर नमक को बिल्कुल छोड़ना पड़ेंगे तीन दिन तक। ये दवा आप वाटर मिल्क से ले लो, नहीं तो दूध से ले लो। दूध से नहीं लेना, खाली खाना खाने के लिए दूध इस्तेमाल करो, नहीं तो कंजी कहता है ना, राइस फ्लोर थोड़ा डाल के पानी में उसको धोए तो जो पानी आता है ना बॉयल करने के बाद, वो इसको लेना पड़ेंगे बिना नमक से। आप भूख लगे तो कितना बार लिए तो भी परवाह नहीं। ये दोनों पर ये परस कंपलसरी आपको करना पड़ेंगे। और कुछ भी नहीं खाने का ये तीन दिन, सिर्फ वही खाना खाने का। वैसा आप करें तो ये बहुत बढ़िया काम करेंगे। आपको मेंस्ट्रुअल पेन, ज़्यादा डिस्चार्ज, ज़्यादा खून बाहर जाता है ना वो, और जो लोगों को बच्चा नहीं पैदा होता है, ये तीनों में एक ही जड़ी बूटी बहुत बढ़िया काम करेंगे। ठीक है ना? नमस्कार।